अच्छा है मुहिम, इससे लोग जागरूक हो रहे हैं और लोगों तक ये संदेश जा रहा है, हमारा हमारा विचार जा रहा है तो ये अच्छा ही है। ये चिकित्सा ही ले लीजिए, बहुत सी जगह भी कोविड काल में कितनी त्राहि त्राहि हुई और
नमस्कार, मैं संतोष देव गिरी मिर्जापुर से AIPPA यानी All India Progressive Politics Association, जो बात करता है प्रगतिशील राजनीति की, प्रगतिशील समाज की, प्रगतिशील मुद्दों की। आज हम अपने मंच पर एक ऐसे शख्सियत जो युवा नेता हैं, युवा समाजसेवी भी हैं, आप मिर्जापुर जनपद के ग्रामीण क्षेत्रों में समाज सेवा के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, प्रशांत कुमार लाल जी, जो गरीब असहाय जनों को शिक्षा से जोड़ने के साथ साथ उन्हें खाद्यान्न इत्यादि का वितरण करते हैं। आप डेबोरा फाउंडेशन से जुड़े हुए हैं और समाज सेवा के क्षेत्र में काफ़ी लंबे समय से लगे हुए हैं। खास बात यह है कि आप समाज के गरीब असहाय निर्बल लोगों की मदद बिना किसी नाम और परिचय के करते हैं, यानी गुपचुप तरीके से। आपको प्रचार बिल्कुल पसंद नहीं है। आज आप हमारे AIPPA के इस मंच पर मौजूद हैं और हम आपसे बात करते हैं प्रगतिशील समाज की, प्रगतिशील राजनीति की, प्रगतिशील मुद्दों की। हम मिलते हैं प्रशांत जी से।
धन्यवाद धन्यवाद करते हैं आपको कि आपने अपने मंच AIPPA से आपने हमको बुलाया।
प्रशांत जी, आप करते क्या हैं?
जी, मैं प्रॉपर्टी का काम है, प्रॉपर्टी का काम करता हूँ।
आप लंबे समय से मिर्जापुर में समाज सेवा के क्षेत्र में भी जुड़े हुए हैं। गरीब असहाय जनों को आप भोजन कराने से लेके खाद्यान्न का वितरण करते हैं, लेकिन ये अलग बात है कि आप इन चीज़ों को छुपा ले जाते, इसके बारे में आप किसी को नहीं, आखिरकार ऐसा क्यों?
कुछ चीज़ें हैं जिनको वो नहीं बताना चाहिए, भाई वो हमारे अंदर से होती है, हम अपनी तरफ से करते हैं वो, इसलिए उसको नहीं बोलना चाहिए।
आज की प्रगतिशील राजनीति के विषय पे आप क्या कहना चाहते हैं?
आज की राजनीति देखिए, कुछ ही चीज़ों पर राजनीति चल रही है आजकल। जैसे आप देख लीजिए, या तो धर्म पे चल रही है या किसी और मुद्दों पे, बाकी कोई मुद्दे हैं ही नहीं इस समय राजनीति में करने के लिए। जैसे आप कोई मुद्दे देख लीजिए, बेरोज़गारी पे है नहीं, महंगाई पे है नहीं, पेट्रोल डीजल पे है नहीं, शिक्षा पे नहीं है, बस यही मुद्दे हैं, पे नहीं है, बाकी सब मुद्दे पे हैं।
चुनाव का दौर है और मिर्जापुर जनपद में अंतिम चरण में मतदान होना है, यानी पूर्वांचल के जनपदों में, लेकिन कई ऐसी ज्वलंत समस्याएं हैं जिनकी तरफ से राजनीतिक दलों का ध्यान नहीं जाता है। और ख़ास करके बात जब होती है राजनीति की और स्थानीय समस्याओं की, जनप्रतिनिधि या चुनाव में अपना भाग्य आजमाने वाले उम्मीदवार बात तो करते हैं, लेकिन जैसे ही चुनाव बीतता है वह स्थानीय समस्याओं को भूल जाते हैं। आखिरकार ऐसा क्यों? तो इस पे आपका क्या मत है?
देखिए, जनता है जिसको वोट देगी वो उसको जिताएगी, लेकिन ये हमारी जो जनप्रतिनिधि होते हैं इनको जब चुनाव के समय याद आते हैं। बाकी कार्य जो होते हैं, कुछ कार्य होते हैं, कुछ कार्य नहीं होते हैं, अधिकांश कार्य नहीं हुए हैं, कुछ कुछ कार्य होते हैं, तो इसमें ज़्यादा टिप्पणी देना हमको ठीक नहीं लगता। लेकिन यह है कि अगर अगर जनप्रतिनिधि अच्छा कार्य करें तो भाई हम भी सहमत हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता है, बस चुनाव के समय ही होता है।
आप इस बार विधानसभा चुनाव में किन मुद्दों को लेकर मतदान करेंगे?
पहला बेरोजगारी, दूसरा महंगाई, तीसरा चिकित्सा, चौथा आपके जो भी देख लीजिए, चाहे आपका राशन पानी जो भी है उसके लिए, और ख़ास तौर से गरीबों के लिए, गरीब गरीबी भी मुद्दा है।
आज के सब यानी आप गरीब गरीबों के लिए मत कर।
जी जी।
आज का सबसे बड़ा मुद्दा आप किसको मानते हैं?
बेरोजगारी,
बेरोजगारी को आप मुद्दा मानते हैं। इसके अलावा और कुछ मुद्दे?
महंगाई, बस दो चीज़। देखिए, अगर नौकरी रहेगा आदमी, अगर दो पैसा कमाएगा तो ही अपने पे खर्चा कर पाएगा।
आप गरीब
जब नौकरी नहीं है तो फिर आदमी क्या करेगा? बस सबसे बड़ी जो जो मुद्दा है वो बेरोजगारी ही है। देखिए ना कितने युवा अभी इतने एग्ज़ाम वगैरह हुए, कितने एग्ज़ाम के आपके पेपर लीक हो गए, यहाँ तक कि खुद मेरी वाइफ का पेपर लीक हो, वो पेपर देने गए थे, पेपर लीक हो गया, एग्ज़ाम ख़त्म हो गया, तो क्या किया जाएगा?
गरीबी बेरोजगारी आपके नज़रों में एक बड़ा मुद्दा है क्या?
जी, बहुत बड़ा मुद्दा है।
और आपका मतदान भी इन्हीं मुद्दों को लेकर हो।
जी जी।
इसके अलावा अन्य किन मुद्दों को आप सबसे बड़ी जटिल समस्या के रूप में मानते हैं?
देखिए, मुद्दे तो कई हैं, जिसमें आपका एक मुद्दा चिकित्सा ही ले लीजिए। बहुत सी जगह भी कोविड काल में कितनी त्राही त्राही हुई, और बहुत से मुद्दों में एक आपका पेट्रोल डीजल हो गया। अभी देखिए अभी छियानवे सत्तानवे चल रहा है, चुनाव बाद हमको लगता है सौ एक सौ दस पहुँच ही जाएगा ये। तो ये सभी मुद्दे हैं, ये हर चीज़ को देख के हमको वोट करना है।
आने वाले दिनों में जो एक सरकार का गठन होगा उसके बारे में आपका क्या ख्याल है, विचार है?
देखिए, सरकार कोई भी आएगी वो तो अपने ही विचार से, अपने ही हिसाब से करेगी, हमारा इसमें क्या बता सकते हैं। बस ये है कि सरकार जो भी आए सबको लेके चले, हर वर्ग को लेके चले, चाहे वो हिंदू मुसलमान सिख ईसाई जो भी हो, सबको लेके चले, किसी एक पे ना जाए। और जो भी सरकार बनती है जैसे लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन रखे, हर चीज़ को मेंटेन करे वो, इसलिए ये सब चीज़ों पे सोचेंगे।
आपके नज़रों में जनप्रतिनिधि कैसा होना चाहिए?
ईमानदार, कर्मठ और जुझारू, जो हमारे, जिसके लिए मैं खड़ा हूँ तो वो हमारे दुख सुख में खड़ा हो, ऐसे जनप्रतिनिधि चाहते हैं।
हमारे इस AIPPA के जन सरोकार और जनपद की राजनीति पे चलाए जा रहे मुहिम के विषय में आप क्या कहना चाहते हैं?
अच्छा है मुहिम, इससे लोग जागरूक हो रहे हैं और लोगों तक ये संदेश जा रहा है, हमारा हमारा विचार जा रहा है, तो ये अच्छा ही है।
धन्यवाद।